Hello class 11th as well as 12th। तो बच्चों अभी मैं आपको एक प्रॉपर वीडियो बना के दे रहा हूँ electronic configuration पे, ताकि आपको प्रॉब्लम्स ना हो। तो बच्चों समझो, electronic configuration बेसिक्स जो है वो हम भरते हैं 2, 8, 18, 32, जिसको हम मैजिक नंबर भी बोलते हैं। उसमें आपको ये पता होना चाहिए कि आपको पहले 2 भरने होते हैं, फिर 8 और 8 रिपीट हो जाता है, फिर 18 और 18 भी रिपीट हो जाता है, और फिर लास्ट में 32 होता है, जिसके बेसिस पे हमारी periodic table भी बनी हुई है ना, ये तो आपको पता ही है। बट अभी हम सीखेंगे वो वन एस वाला कॉन्फ़िगरेशन। तो पहले हम वन एस लिखेंगे बच्चों, फिर टू एस और टू पी लिखेंगे, ठीक है बच्चों। ऐसे दो बार, मतलब एस और पी दो बार आए ना तो दो ही नंबर लिखेंगे। फिर उसके बाद हम लिखेंगे थ्री एस, थ्री पी और थ्री डी, ठीक है बच्चों। इसके बाद हम लिखेंगे four S, four P, four D और फोर एफ, ठीक बच्चों। यहाँ पे क्या है ना, देखो एफ जो है वो 4 नंबर आ चुके थे ना, तो मैंने 4 बार लिख दिया उसको। अब 4 से ज़्यादा नहीं होते तो आप अब चार चार ही लाइनें लिखोगे। तो अब तुम लिखना, उसके बाद five S, five P, five D और फाइव एफ, फिर लिखना six S, six P, six D और सिक्स एफ, फिर सेवन एस, सेवन पी। ऐसा आप लिख सकते हो जितनी रिक्वायरमेंट है, वैसे इतने से काम हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, ऐसे डायगोनल डालने हैं, ठीक है बच्चों, इस तरीके से। और डायगोनल सही डालना है बच्चों, क्योंकि डायगोनल्स अगर अच्छे से नहीं डले तो फिर आपको उस समय लिखते टाइम प्रॉब्लम होगी, ठीक है, ये इस तरीके से। तो जहाँ से एरो शुरू हो रहा है सबसे पहले आप वो लिखोगे, और एरो जहाँ पे ख़त्म हो रहा है उसके बाद आप फिर अगली लाइन पे जाओगे, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल के लिए आप सबसे पहले तो लिखोगे वन एस, फिर एरो लिखा है टू एस पे, फिर टू पी के बाद आपको थ्री एस पे जाना है, फिर थ्री एस के बाद आपको थ्री पी, फिर फोर एस और फिर थ्री डी, थ्री डी के बाद आपको कहाँ जाना है फोर पी, फोर पी के बाद कहाँ जाना है फाइव एस, फाइव एस के बाद कहाँ जाना है फोर डी, फोर डी के बाद फाइव पी, फाइव पी के बाद सिक्स एस। इस तरीके से जहाँ पहला एरो ख़त्म हो रहा है आपको फिर दूसरा एरो जब चालू करोगे फिर पहले उसको एंड करोगे, फिर अगला चालू करोगे, फिर एंड करोगे, फिर अगला चालू करोगे, फिर एंड करोगे। इस तरीके से जो आपको है ना वो पहले सीक्वेंस लिख लेना है, ठीक है बच्चों। अब यहाँ पे बात समझो, यहाँ पर आपने सीक्वेंस लिख लिया। अब ऐसे रूल तो बहुत सारे हैं, एन प्लस एल रूल यानी Aufbau principle, Hund's rule, Pauli exclusive principles, पर ये जो आपने जिस तरीके से सीक्वेंस यहाँ पे लिखा है ना, ये सारे रूल्स को फॉलो करता है। फिर भी मैं आपको यहाँ पे एन प्लस एल का रूल बता देता हूँ।
एन प्लस एल का रूल कहता है जिसमें एनर्जी कम होगी उसको आप पहले भरोगे। अगर किसी भी दो orbitals में एनर्जी लेवल सेम होता है तो जिसमें एन की वैल्यू, जिसको प्रिंसिपल क्वांटम नंबर भी बोलते हैं, ये मान लो जो जिसका नंबर जो है वो छोटा है उसको पहले भरेंगे। एग्जाम्पल के लिए आपके पास एक यहाँ पे देखो एन जो होता है ये आगे का नंबर होता है, तो ये आपको प्रॉब्लम नहीं करेगा ये, ठीक है। और एल की वैल्यू मैं आपको याद करने के लिए बता दे रहा हूँ, S P D F zero one two three, इस तरीके से, ठीक है, जीरो वन टू थ्री, ये एस पी डी एफ उसके हिसाब से आपने बना देने। तो एस के जीरो लिखना, पी पे वन लिखना, डी पे टू लिखना, एफ पे थ्री लिखना। तो जैसे अगर हमारे पास हम मानते हैं एक फोर एस था और एक थ्री डी था, है ना, तो हम पहले किसको भरेंगे? देखो फोर में एस पे कितना है, एल की वैल्यू जीरो, तो एनर्जी लेवल कितना हुआ फोर, फिर कितना हुआ थ्री डी। अब थ्री डी में देखो एनर्जी लेवल कितना होगा थ्री, डी पे कितना है यहाँ पे देखो बच्चों टू लिखा हुआ है, तो आंसर कितना हो गया हमारे पास फाइव, ठीक है। थ्री डी का आंसर पे हमारे पास फाइव, यानी कि एनर्जी लेवल किसका कम है, थ्री डी का कम है और फोर एस नहीं, थ्री डी का ज़्यादा है और फोर एस का कम है। तो हम पहले किसको भरेंगे इसमें, हम पहले फोर एस को भरेंगे। ऐसी मान लो हम कहते हैं कि फोर पी है, तो देखो फोर पी पे फोर प्लस वन एनर्जी कितनी आती फाइव। अब तो दोनों में एनर्जी लेवल सेम होगी, तो क्या करेंगे, तो आप क्या करोगे, जिसके एन की वैल्यू छोटी है उसको पहले फिलअप करोगे और जिसके एन की वैल्यू बड़ी है उसको बाद में फिलअप करोगे, ठीक है। ये कॉन्फ़िगरेशन ऐसा। उसके बाद एस में आपको भरने हैं मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन, पी में आपको मैक्सिमम भरने हैं छः इलेक्ट्रॉन, डी में आपको मैक्सिमम भरने हैं दस इलेक्ट्रॉन और एफ में आपको मैक्सिमम भरने हैं चौदह इलेक्ट्रॉन। अब आप स्टेबल कब कब हो जाते हो, या तो आप फुल फिल कर लो या फिर आप हाफ फिल कर लो, तब भी स्टेबिलिटी अच्छी रहती है। यानी कि इसका हाफ हो गया वन, इसका थ्री, इसका फाइव और इसका सेवन। तो हाफ फिल और फुल फिल दोनों पे आपकी स्टेबिलिटी जो होती है वो अच्छी रहती है, ठीक है। आपको ये भी याद रखना है। चलो कुछ एक क्वेश्चन बना के देखते हैं। मैं फॉर एन एग्जांपल आपसे कहूँ कि आपको नाइट्रोजन का कॉन्फ़िगरेशन करना है, तो आपने कहा ठीक है नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर सेवन होता है, सबसे पहले लिखेंगे वन एस टू, मतलब दो इलेक्ट्रॉन भर दिए, फिर लिखेंगे टू एस टू, मतलब टोटल चार इलेक्ट्रॉन्स हो गए, फिर लिखेंगे टू पी थ्री, तो अब टोटल कितने हो गए हमारे पास, सात इलेक्ट्रॉन्स हो गए, ठीक है। तो आपके पास टोटल कितने इलेक्ट्रॉन हो चुके हैं, अब सात इलेक्ट्रॉन हो चुके हैं। तो आपको वही देखना है, टोटल जैसी हो जाएगा आपका वहाँ पे रुक जाएगा। बट ये कॉन्फ़िगरेशन काफ़ी लंबा कॉन्फ़िगरेशन है, इसलिए ना हम इस पे क्या करते हैं, हम नोबल गैस का कॉन्फ़िगरेशन करेंगे, ठीक है। अब समझो, अगर हम चलते हैं नोबल गैस के हिसाब से, ठीक है बच्चों, नोबल गैस के हिसाब से, तो समझो सबसे पहली नोबल गैस आती है हीलियम, एटॉमिक नंबर कितना है उसका दो। हीलियम के बाद क्या आ जाती है, अब देखो अगर आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं याद है तो फिर हमको नंबर कैसे याद करना है मैं वो भी आपको बताता हूँ। पहले हम लिख लेते हैं helium, neon, argon, krypton, जीनॉन और रेडॉन, ठीक है, ये हमने लिख लिया, ठीक। अब सबसे पहला एटॉमिक नंबर जो है वो दो है, तो उसके बाद आपको क्या करना है, आठ जोड़ना है, तो आप पहुंच जाओगे दस पे आगे जाने के लिए। फिर दोबारा आठ जोड़ना है तो आप पहुंच जाओगे अट्ठारह पे, फिर अट्ठारह जोड़ना है, दो बार अट्ठारह जोड़ता है, ठीक है, थर्टी सिक्स, फिर अट्ठारह, फिफ्टी फोर, फिर आपको जोड़ना है अगले नंबर के लिए थर्टी टू, यानी कि हो जाएगा एट्टी सिक्स। तो ये क्या हो गए आपके, ये आपके सबसे पहले जो नंबर्स हैं वो हो गए टू, टेन, एटीन, फिर थर्टी सिक्स, फिफ्टी फोर, फिर एटी सिक्स, ठीक है। इनके कॉन्फ़िगरेशन भी लिखेंगे फिर आगे से। तो यहाँ पे जब हम इनके कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे ना बच्चों, तो देखो यहाँ पे सबसे पहले आप हीलियम का तो सबको पता है कि वन एस टू पे पूरा हो जाता है। उसके बाद देखो पी जो शुरू होता है ना, नोबल गैसेज जो होती है वो पी सिक्स पे कंप्लीट होती है। तो पी जो शुरू होता है वो टू से शुरू होता है। तो सबसे पहले ये वाली जो नोबल गैस है हमारी, ये कितने पे होगी, टू पी सिक्स पे पूरी हो जाएगी। तो ये कितने पे होगी, थ्री पी सिक्स पे। तो ये कितने पे होगी, फोर पी सिक्स पे। तो ये कितने पे होने वाली है अगली वाली, फाइव पी सिक्स पे। तो ये कितने पे होने वाली है, सिक्स पी सिक्स पे। इससे ना आपका कॉन्फ़िगरेशन बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा, ठीक है। कैसे, समझो फॉर एन एग्जाम्पल मुझे कॉन्फ़िगरेशन करना है ट्वेंटी का, ठीक है, कैल्शियम का है ना, तो मुझे एटॉमिक नंबर ट्वेंटी का कॉन्फ़िगरेशन करना है। अब बच्चों ये काफ़ी लंबा कॉन्फ़िगरेशन होगा अगर हम ऐसे चलेंगे, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, फिर फोर एस टू, ऐसे चलेगा ना। शॉर्ट करके देखते हैं बच्चों, ट्वेंटी से पहले नोबल गैस कौन सी आ रही है, ये अट्ठारह पे, इस पे क्या लिखा गया है, थ्री पी सिक्स। तो आपको सबसे पहले लिखना है स्क्वायर ब्रैकेट और आर्गन। अब जब आर्गन आप लिख चुके हो तो इसका मतलब आपने अट्ठारह इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी भर दिए। कितने पे हुआ ये, थ्री पी पे। आप देखो थ्री पी के बाद यहाँ क्या आ रहा है अगले नंबर पे, फोर एस आ रहा है, दिख रहा है आपको, थ्री पी के बाद यहाँ पे फोर एस आ रहा है। तो थ्री पी के बाद जो फोर एस आ रहा है तो आपको सीधे फोर एस लिखना है, और फोर एस में कितने भरने हैं आपको, दो। देख लो कितना छोटा सा कॉन्फ़िगरेशन हो गया। तो आर्गन फोर एस टू, ये शॉर्ट आपका कॉन्फ़िगरेशन हो गया। इससे आप कॉन्फ़िगरेशन को ईजिली कर पाओगे, ठीक है। फॉर एन एग्जाम्पल ना बच्चों, मान लेते हैं हमने एटॉमिक नंबर लिया एट्टी सेवन, बड़ा है ना फ्रेंशियम का, एट्टी सेवन लेते हैं, ठीक है। अब एट्टी सेवन पे चलते हैं। देखो एट्टी सेवन से पहले नोबल गैस कौन सी है, रेडॉन, आर एन। तो इसका एट्टी सिक्स तो आप भर दोगे, कैसे लिखोगे, आर एन, इसका मतलब आपने एट्टी सिक्स भर दिया। अब क्या है, सिक्स पी सिक्स, मतलब आप सिक्स पी तक भर चुके हो। तो देखो अगर आप सिक्स पी तक भर चुके हो तो अगला क्या है, सेवन एस। तो आप क्या लिखोगे, सेवन एस वन। इसका मतलब आपको सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन भरना था, तो ये नोबल गैस का कॉन्फ़िगरेशन आपको जल्दी चीज़ें करवा देगा। एक और थोड़ा सा आप चेंज करते हैं टॉपिक को बच्चों। मान लो आपको एटॉमिक नंबर 26 जो कि किसका होता है हमारे पास, आयरन का, उसका करना है, तो ध्यान से समझते हैं। 26 से पहले नोबल गैस कौन सी है हमारे पास, आर्गन। तो हम सबसे पहले क्या लिखेंगे, आर्गन। इसका मतलब आर्गन आपने भर दिया। अब आर्गन के बाद यानी कि 18 भरने के बाद आपका कॉन्फ़िगरेशन थ्री पी सिक्स तक हो चुका है, यानी कि 18 भर दिए। अब बचे कितने हमारे पास, 18 अगर आप भर चुके हो 26 में से, तो आपके पास 8 और बचे। तो समझो आर्गन पे भरने पे यानी थ्री पी पे भरने पे आप देख रहे हो कि थ्री पी के बाद फोर एस आ रहा है, फोर एस के बाद थ्री डी आ रहा है। तो पहले हम क्या लिखेंगे, फोर एस, फिर क्या हम क्या लिखेंगे, थ्री डी। फोर एस में कितने भरेंगे आप, दो, तो अट्ठारह और दो बीस, आप कितना बचा, छः। बस जो आपने लिखा है इसमें थोड़ा सी आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि ये इस तरीके से लिखा जाएगा, three D six four S two. अब आप कहोगे ये क्यों, आपने तो बताया था कि जिसकी एनर्जी कम है उसको पहले भरना। देखो जिसकी एनर्जी कम है उसको आपने पहले ही भरा हुआ है, लेकिन वो सीक्वेंस मैंने जैसे आप ऑब्वियसली नंबर पढ़ते हो तो पहले थ्री आता है फिर फोर आता है, तो एक रेशनल वैल्यू मेंटेन रहती है। इसलिए हमने क्या करा कि पहले थ्री लिखा फिर फोर लिखा, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता आगे वैसे, लेकिन भरने का तो सीक्वेंस आपने सही भरा है, लेकिन वो थ्री डी और फोर एस में थ्री पहले आ रहा है ना नंबर, तो दिखता अच्छा है, ये मान लो वो दिख अच्छा रहा है, इसलिए हम क्या कह रहे हैं वहाँ पे कि आपने पहले थ्री को लिखना है फिर फोर को लिखना है। हाँ, इलेक्ट्रॉन निकालते टाइम आपको क्या ध्यान रखना है कि निकलते हुए पहले कहाँ से निकलेगा, एस से, तो भरते हुए पहले कहाँ भरेंगे, एस में ही भरेंगे। क्यों भरा है एस में, क्योंकि एस की एनर्जी लेवल कम है। किससे कम है, डी से कम है। तो हमने थ्री डी से कंपेयर किया, यहाँ पे करा है ना, इसका एनर्जी लेवल फोर है, इसका एनर्जी लेवल फाइव है, तो एनर्जी लेवल किसका कम है, एनर्जी लेवल फोर एस का कम है। पर बाद में क्यों लिखा आपने उसको फिर अगर एनर्जी लेवल कम है, बस इसलिए लिखा ताकि एक रेशनल फॉर्म मेंटेन हो सके, थ्री के बाद आगे फोर लिखा जा सके। ठीक है बच्चों, इसलिए लिखा हमने। ठीक है, अब थोड़ा सा ना बच्चों हम चलते हैं थोड़े एक्सेप्शन कॉन्फ़िगरेशन की तरफ को। ठीक है, अब एक्सेप्शन कॉन्फ़िगरेशन कैसे, जैसे मान लो हमने लिखा कॉपर या हमने लिखा क्रोमियम, इसका एटॉमिक नंबर 29, इसका एटॉमिक नंबर होता है 24। देखो आपने सबसे पहले नोबल गैस लिखी कौन सी, आर्गन की, कोई प्रॉब्लम नहीं, आपने आराम से लिख दी। उसके बाद आपने फिर वही लिखा कि पहले आप थ्री डी लिखोगे फिर आप फोर एस लिखोगे, अट्ठारह और दो बीस, बीस और नौ उनतीस, यानी कि ट्वेंटी नाइन आपका हो चुका है। बट बच्चों हमने कहा था ना स्टेबिलिटी जो होती है ज़्यादातर या तो फुल फील्ड पे आती है या हाफ फील्ड पे आती है। अगर हम पीछे से एक इलेक्ट्रॉन आगे दे दें तो क्या फ़ायदा होगा, थोड़ा ये देखें। अगर हम पीछे से एक इलेक्ट्रॉन आगे दे देते हैं तो हमें मिलेगा Four S one three D ten, मतलब एस ने अपना एक इलेक्ट्रॉन अंदर शिफ्ट कर दिया। क्या बेनिफिट हुआ इससे? इससे ये बेनिफिट हुआ कि डी कंप्लीट हो गया, प्लस एस हाफ होने पे भी स्टेबल हो सकता है ना, क्योंकि हाफ फील्ड भी स्टेबल होता है। तो ये कैसे कॉन्फ़िगरेशन है? एक्सेप्शंस। जनरली एक्सेप्शन कॉन्फ़िगरेशन आपके डी orbitals में ही आते हैं। तो क्या ध्यान रखना है डी ऑर्बिटल में, अगर ऐसा कुछ हो रहा है कि लास्ट से एक इलेक्ट्रॉन जो है वो आगे देने पे आपका डी ऑर्बिटल फुल हो रहा है या हाफ हो रहा है, तो उसको दे दो। उससे बेनिफिट ये होगा आपको कि जो आपका स्टेबिलिटी है कॉन्फ़िगरेशन की या एटम की हो तो ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। क्रोमियम में भी समझते हैं, देखो आपने लिखा आर्गन, मतलब आपने 18 भरे, थ्री डी फोर एस। अब देखो 18 में से हमने अगर दो यहाँ भरे तो बच्चे कितने अपने पास? चार, तो हमने चार यहाँ भरे, 18 और दो बीस, बीस और चार चौबीस। लेकिन अगर हम पीछे से एक आगे दे दें तो यहाँ हो जाएगा पाँच, यहाँ हो जाएगा एक। अब हमने अभी तो पढ़ा कि डी जो है वो क्या होता है, या तो दस पे स्टेबिलिटी दे सकता है या फिर कितने पे ले सकता है, पाँच पे, फुल फिल पे, हाफ फिल पे। तो आपने जैसी एक आगे शिफ्ट करा आपको और अच्छी स्टेबिलिटी मिल गई, तो आपको यहाँ पे एक बेनिफिट मिल गया कॉन्फ़िगरेशन में। तो ये एक्सेप्शन कॉन्फ़िगरेशन है जिससे कि क्या करना है, पीछे से आपको एक इलेक्ट्रॉन आगे देना है ताकि आगे वाला भी स्टेबल हो जाए और पीछे वाला भी स्टेबल हो जाए, आपको ज़्यादा अच्छी स्टेबिलिटी भी मिल जाए। ठीक है, समझ में आ रहा है आपको बात? तो इस तरीके से बच्चों आप ये नॉर्मल कॉन्फ़िगरेशन लॉन्ग मेथड से भी कर सकते हो, या आप ये नोबल गैस वाला भी कर सकते हो, या जो आपके एक्सेप्शंस आए हैं आप वो भी कर सकते हो। होपफुली उम्मीद करता हूँ आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। समझ में आएगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना ताकि मैं और आपके डाउट क्लियर कर सकूँ। बाकी मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए आप पढ़ाई करते रहो।